Hello friends, welcome back to another reaction video. So दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। सो चलिए शुरू करते हैं आज का रिएक्शन वीडियो। सो दोस्तों, बहुत टाइम के बाद, बहुत टाइम के बाद फनी भैया ने आखिर सच बोल ही दिया और इसी सच का हम सब बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और बिना डर बेधड़क होके फनी ने कल के व्लॉग में हमको सच बता ही दिया। सो पूरी बात करेंगे, इसलिए पॉडकास्ट को एंड तक ज़रूर सुनना बिना स्किप करे हुए, ताकि कुछ मज़ेदार पॉइंट्स आप लोग स्किप ना कर जाओ। तो दोस्तों, जैसे कि आप सबने देखा ही कि आजकल फैमिली कुछ ज़्यादा ही एक्टिव हो गई है। जब से जनाब यानी कि डब्बा के भाई जान शो में गए हैं तब से पूरी फैमिली बिल्कुल पंचुअल हो गई है और कहीं पे भी व्लॉग में एक मिनट के लिए भी भूलते नहीं है कि व्लॉग के एंड में, व्लॉग के शुरू में या व्लॉग के बीच में भाई के शो का प्रमोशन, इनफैक्ट भाई का प्रमोशन करना is mandatory. तो बहुत टाइम के बाद डब्बा को फुर्सत मिल ही गई अपने भाई की वीडियो देखने की, क्योंकि, क्योंकि ये इन लोगों की ट्यूनिंग थी आपस में कि एक दिन एक के व्लॉग में दिखेगा, दूसरे दिन दूसरे के व्लॉग में और तीसरे दिन तीसरे के व्लॉग में, ताकि एक भी दिन ऐसा ना हो कि मिस आउट हो जाए और भाई का वीडियो ना नज़र आए। वरना डब्बा अपने भाई का वीडियो कैसे इतना डिले कर सकती थी। लेकिन डब्बा ने वो कंटेंट बचा के रखा था एज इंस्ट्रक्शन कि ऑलरेडी मैडम के व्लॉग में दिख चुका था, उसके बाद जनाब के व्लॉग में दिख चुका था, बचती है डब्बा। अब अगर एक ही दिन तीनों के व्लॉग में आ जाएगा तो फिर उतना मज़ा नहीं आएगा ना, अगले दिन के लिए क्या बचेगा। तो इसलिए जनाब, मैडम और डब्बा ने प्री प्लान करके यही डिसाइड किया कि वन बाय वन एक एक के व्लॉग में एक एक दिन के बाद वीडियो दिखानी है, बट वीडियो दिखानी is mandatory. तो चलिए फिर से एक बार वीडियो देखी जनाब की, एंड उसके बाद आती है बारी नानी की। तो नानी से बेचारी से एक्चुअली ये लोग व्लॉग बनाने से पहले ना ढंग से कम्युनिकेशन नहीं करते हैं। देखो जनाब और मैडम तो इस मामले में बिल्कुल परफेक्ट है, वो अगर किसी को व्लॉग में लेते हैं तो प्रॉपर डायलॉग डिलीवरी के साथ लेते हैं, लेकिन डब्बा अभी थोड़ा एग्जीक्यूशन में वीक है और ज़्यादातर पचके वो नानी की साइड से ही होते हैं, क्योंकि अब गांव देहात के लोग इतने ज़्यादा तो स्क्रिप्टेड नहीं होते ना। तो नानी को क्या बोलना है, किसके लिए बोलना है, ये वो बताती नहीं है, बस नानी की तरफ कैमरा घुमा देती है और नानी बेचारी को जो नहीं बोलना होता है नानी वो बोल देती है और जो बोलना होता है नानी वो बोल नहीं पाती है। तो डब्बा ने पूछा था अपनी एनिवर्सरी से रिलेटेड कि एनिवर्सरी कैसी रही, और नानी ने शुरू कर दी जनाब की तारीफ़ें, जैसे नानी को हमेशा की तरह रट्टू तोतों की तरह रटवाया गया है कि जैसे ही कैमरा आपके साइड हो या तो आपको मुझे भर भर के दुआएं देनी है या तो आपको भाई और भाभी को भर भर के दुआएं देनी है। तो नानी बेचारी ने वही किया। चलिए ठीक है, उसके बाद बात करते हैं दिवाली। तो दिवाली का कंटेंट तो कॉमन हुआ हुआ है, ऐसा लग रहा है कि पता नहीं जब से ये लोग इस दुनिया में, इस धरती में आए हैं, ये इनकी पहली दिवाली है कि इन्होंने फर्स्ट टाइम दिवाली देखी है कि हमारे हिंदुस्तान में दिवाली भी मनाई जाती है। तो इसीलिए दिवाली का प्रमोशन कोई सा भी छोड़ नहीं रहा है। तो इस बार दिवाली में लोग जहाँ मिठाइयाँ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, एक दूसरे को मिठाइयाँ गिफ्ट करते हैं, वहीं पे डब्बा ने इस बार सबको एक एक बर्तन गिफ्ट किया है। वाह, हद देखो कि सबके हाथ में, किसी के हाथ में कटोरा, किसी के हाथ में प्लेट, ये पकड़ा के पूरा व्लॉग का कंटेंट क्रिएट कर दिया गया। और तो और अगर आपने गौर किया होगा तो उनकी जो वहाँ पे मामा की बेटी है वो अभी थोड़ा सा इनके रंग ढंग में इतनी रंगी ढंगी नहीं है, मासूम सी सीधी सादी दिखती है वो सहर। तो वो बेचारी सहर सबके मुंह टुकुर टुकुर देख रही है, हाथ में उस बेचारी को भी प्लेट पकड़ाई है, बट वो इतनी कंफ्यूज वहाँ पे नज़र आ रही है कि वो सबके चेहरे देख रही है कि ये लोग आखिर में कर क्या रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि ये डब्बा क्या कर रही है। अगर आपने नहीं देखा तो एक बार ज़रूर रिपीट मोड पे देखना ज़रूर कि उस बेचारी बच्ची के एक्सप्रेशन किस तरीके के आ रहे हैं। एकदम सरप्राइज और वियर्ड एक्सप्रेशन नहीं होते किसी के कि भैया ये चल क्या रहा है, बस बच्चा है, मुंह से कुछ बोल नहीं पा रहा है, लेकिन फील सब कुछ कर रहा है कि ये ड्रामा आखिर चल क्या रहा है। तो चलिए, डब्बा के ड्रामे तो हमेशा चलते ही रहते हैं। तो उसके बाद बात करते हैं फनी भैया के सच, जो मैंने आपको पॉडकास्ट की शुरुआत में ही बोल दिया था। तो हमेशा की तरह फनी भैया ऐसा हो ही नहीं सकता कि डब्बा के इंस्ट्रक्शन के बिना कुछ भी कर ले। हाँ, वो कई बार कोशिश जरूर करता, अगर इन्हें सिर्फ एक आंख ही दिखा दे ना तो फनी भैया वहीं के डर के मारे सिकुड़ के बैठ जाते हैं। तो इस बार फनी भैया ने डंके की चोट पे ऐलान कर दिया कि भैया मैं डब्बा को बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, बेशुमार प्यार करता हूँ। बेधड़क होके फन्नी भैया ने ये बात बोली दी और ये बात फन्नी भैया ने सौ फीसदी सच बोली है, क्योंकि वाकई में फनी भैया आप तो डब्बा को ही प्यार करते हैं और इतना प्यार करते हैं कि उसके प्यार के आगे आप, आपको अपनी माँ का इतने साल का प्यार नज़र नहीं आ रहा है। तो ये है भैया कलयुग की संतान कि सात साल के प्यार के चक्कर में बीस पच्चीस साल का प्यार एक मिनट में इंसान भूल जाता है। डब्बा से रिलेटेड हर चीज़ ध्यान रहती है कि मेरी डब्बा कितना काम करती है, मेरी डब्बा ये करती है, वो करती है। चलिए मानते हैं, मानते हैं कि थोड़ी बहुत पैम्परिंग करनी तो बनती ही है, आखिर डब्बा के सोर्स ऑफ इनकम से ही पूरा घर बार चल रहा है तो थोड़ा बहुत पैम्पर तो डब्बा को करना पड़ता है। लेकिन उसके साथ साथ फनी भैया शायद अपनी ही बोली हुई बात भूल गए। जब फनी भैया ने मुंबई से मौधा में कदम रखा था तो पहली ही चोट पे उन्होंने ये बोल दिया था कि अब तुम जितने दिन यहाँ रहोगी तुम उतने दिन सिर्फ ससुराल में रहोगी। लेकिन हमेशा की तरह फनी भैया की जैसे कोई वैल्यू नहीं है तो उनकी बात की कहाँ कोई वैल्यू होगी। डब्बा फिर से सिर्फ अपने अम्मी, अपनी खाला और अपने कज़न्स के बीच में ही नज़र आ रही है। अगेन अपने ससुराल वालों के साथ, अपनी सास के साथ, अपने ससुराल फैमिली के साथ वो बिल्कुल भी टाइम स्पेंड करती हुई नज़र नहीं आ रही है हमेशा की तरह। उसको इतना ध्यान है कि मेरी खाला कल चली जाएगी, मेरी खाला परसों चली जाएगी, लेकिन डब्बा को ये ख्याल नहीं है कि खाला के जाते ही एक दो दिन के बाद मैं भी यहाँ से निकल लूँगी, तो जितना मैं यहाँ पे हूँ उतना वाकई में मैं अपनी सास ससुर के साथ टाइम स्पेंड कर लूँ। चलो मैं नहीं भी कर पा रही तो मैं फनी को ही उनके पेरेंट्स के साथ टाइम स्पेंड करने दूँ, लेकिन नहीं, डब्बा जहाँ जाती है वहाँ पे कॉल करके विद इन फाइव मिनट्स या टेन मिनट्स फनी को भी वहाँ पे बुला लेती है और फनी को भी इन्वॉल्व कर लेती है। तो एक तरीके से देखा जाए तो वाकई में फनी भैया आप दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार या तो पैसे से करते हैं या डब्बा से करते हैं, क्योंकि उसके आगे आपको अपनी मदर फादर के इमोशंस नज़र नहीं आ रहे हैं, डब्बा की पूरी फैमिली के इमोशंस आपको नज़र आते हैं, लेकिन वहीं पे आपको अपने पेरेंट्स के इमोशंस भी नज़र आने चाहिए कि उन लोगों को भी आपके साथ वक्त चाहिए होता होगा, उनको भी चाहिए होता होगा कि वो अपने बेटे के साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, अपनी बहू के साथ करें। लेकिन बहू तो ठीक है, वो तो अपना बेटी होने का बखूबी फ़र्ज़ निभा रही है, अपने मम्मी पापा को प्रायोरिटी दे रही है, अपने मायके वालों को प्रायोरिटी दे रही है, लेकिन वहाँ पे आपकी प्रायोरिटी इतनी ज़्यादा डाइवर्ट क्यों हो चुकी है। चलिए, एक पति की जिम्मेदारी बनती है शादी के बाद अपनी वाइफ के साथ सपोर्ट करने की, लेकिन वहाँ पे कुछ आप जनाब और मैडम से सीखिए कि मैडम ने जनाब के पेरेंट्स को प्रायोरिटी दी, लेकिन वहीं पे आप अपने पेरेंट्स से उतने ही दूर होते जा रहे हैं। शायद यही रीज़न है कि आपके पेरेंट्स के चेहरे हमेशा मुरझाए हुए नजर आते हैं, क्योंकि आप लोग गेस्ट की तरह जाते हैं और गेस्ट की तरह ही वापस आ जाते हैं। अब आप लोग खुद देखना, अगले दो तीन दिन में इनकी वापस से मुंबई जाने की तैयारियां बन जाएगी और वहां पे वापस से फनी के माँ पापा अकेले रह जाएंगे। तो ये चीज़ें ना बहुत ऑकवर्ड लगती है। देखो, अगर दिखाई ना गई हो तो कोई भी कुछ भी उंगली ना उठा पाए, लेकिन जब चीज़ें दिखाई जाती हैं तो देखने में भी अजीब लगता है कि यार तुम एक जने एक परिवार को इतनी ज़्यादा तवज्जो देते हो, छोटी-छोटी चीज़ों का ख्याल रखते हो, हर चीज़ का ध्यान रखते हो, इमोशंस का ध्यान रखते हो, और वहीं पे तुम्हारे एक और माता-पिता हैं शादी के बाद, तुमने उनको बिल्कुल एक साइड करा हुआ है, तुम्हें उनकी फिक्र नहीं रहती, तुम अधिकतर पार्टियों में बिजी होते हो, शादियों में बिजी होते हो। चलो आज नहीं तो कल आंखें तो ज़रूर खुलेंगी, क्योंकि माँ बाप की जगह दुनिया में संसार में कोई नहीं ले पाता। रियलाइजेशन होगा और ज़रूर होगा। तो ये था मेरा आज का एक रिएक्शन। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने में प्लीज़ कंजूसी मत किया कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching EarthMom dehradun.